आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ने यहाँ पे पीछे Ants की फोटो क्यों लगा रखी है। तो दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आपने बचपन से ही देखा होगा कि जब भी कोई एंट या चींटी जो ट्रेवल करता है एक स्ट्रेट लाइन पार्ट में ऐसे ट्रेवल करता है, ठीक है, और कोई भी मतलब यहाँ पे हैफेजर्डनेस आपको देखने को नहीं मिलता कि एक चींटी यहाँ पे एक चींटी यहाँ पे, they will travel in a very very uniform fashion. और इसके पीछे क्या राज है मैं आपको आज बताने वाला हूं, और इस राज के पीछे आपकी एग्जाम कैसे क्रैक हो सकती है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो चींटियों की इस राज के बारे में दोस्तों मेरे को बहुत ही रिसेंटली पता चला और मुझे लगा कि अगर आप इस, आ, रहस्यमय चीज को भी जानेंगे तो शायद आपकी CDS exam क्रैक होने की भी संभावना बढ़ सकती है। कुछ सीख सकते हो ऐसा जो चींटी करता है, शायद आप भी कर पाओ अपने एग्जाम में। दोस्तों मैं जब बचपन में छोटा था तो ऐसे आसपास की चीज़ों को मैं देखता रहता था। I was very curious and उसी लिए मैंने बाद में जब साइंस को चुना as my subject of study, तो केमिस्ट्री की पढ़ाई करते वक्त मैंने अपने केमिस्ट्री प्रोफेसर से पूछा, तो उन्होंने मेरे को इस रहस्यमय चीज़ के पीछे की राज बताई और आज मैं इस साइंटिफिक फैक्ट को आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों होता यह है कि जब भी चींटी होता है कभी, they are very hard working, ठीक है, वो खाने के पीछे हम लोग को जैसे you know पकी पकाई खिचड़ी मिल जाती है वैसे उन लोग के लिए नहीं है। Nature has been very you know rude to them and they have to find their own food. और ऐसे ही वो हैफेजर्डली घूमते रहते घूमते रहते, जब भी किसी चींटी को फिर खाना मिल जाता है, पकड़ लो इनको यहाँ पे कहीं खाना दिख गया, they have found a food item here, ठीक है, ये इनका लक्ष्य बन जाता है। बट ये लोग सिर्फ अपने आप तक सीमित नहीं रखते उस खाने को, उनको पता है कि मैं उतना खाना खा भी नहीं पाऊंगा और अगर खा पाता भी तब भी मैं अपने भाई बहनों के साथ उसको शेयर करूंगा, ठीक है। तो वो क्या करता है, जब भी पकड़ लो इस चींटी ने सबसे पहली बार इस खाने को इस लक्ष्य तक पहुंचा था वो, तो वो क्या करता है, अपने पूरे रोड मैप में, अपने पूरे रास्ते में एक केमिकल पदार्थ छोड़ता जाता है और इस केमिकल का नाम है फेरोमोन्स, ठीक है। तो फेरोमोन्स को वो छोड़ता जाता है और ये क्या करता है, एक सेंट रिलीज करता है, ठीक है, एक मैं एग्जैक्ट खुशबू तो नहीं कहूंगा बट एक डिफरेंट काइंड ऑफ एक सेंट, ठीक है, एक महक सा होता है और पूरे रास्ते में, पूरे रास्ते में वो सेंट जो है वो फैल जाता है और बाकी सारे जितनी भी चींटियां यहां पे पास में थी, दूर में थे, वो इस महक को सूंघ लेते हैं और इसी सेम स्ट्रेट लाइन पार्ट में वो लोग ट्रेवल करते रहते, ट्रेवल करते रहते और आखिर जो उनका लक्ष्य है, जो उनका टारगेट है, वहां तक वो पहुंच जाते हैं।
ठीक है, है ना, बहुत ही एक रिमार्केबल साइंटिफिक फैक्ट। तो आप देख सकते हो कितने साइंटिफिकली साउंड है हमारे चींटियाँ भी। और मैं जब इस चीज को जाना तो मेरा बचपन का वो क्यूरियोसिटी फाइनली फुलफिल हो गया। आप कह सकते हो कि सर आप हमें ये सब क्यों सुना रहे हो? देखिए मैं आपको ये चीज इसलिए सुना रहा हूं क्योंकि आप सबको भी, ठीक है, उतना मेहनत नहीं करना है जितना पहले इस चींटी ने किया है। अगर आप सबसे ज्यादा मेहनती शायद वो पहला चींटी है जिसने उस फूड आइटम को फाइंड किया है, ठीक है, that first ant. But once that road is already found, probably आप उस रोड मैप को फॉलो करते ही आसानी से अपने लक्ष्य तक पहुँच सकते हो। तो इसीलिए मैं कहना चाहता हूँ जितने भी लोगों ने ऑलरेडी AIR 1 आपके एग्जाम में अचीव कर रखा है, उन सब की एक क्वालिटी होती है, उन सब की एक पेडागॉजी होती है पढ़ने की, उन सब की कुछ ट्रेड्स होते हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होता है जो मेरे ख्याल से अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको भी बहुत आसानी से अपने लक्ष्य तक पहुँच भी सकते हैं और AIR 1 अचीव भी कर सकते हैं। तो आने वाले समय में अगर आप भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, जैसे कि कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज की एग्जाम है, मैं कहना चाहता हूं इस रोड मैप को फॉलो करना बहुत जरूरी है दोस्तों। तब शायद आपको इतना मेहनत भी ना करना पड़े और आसानी से आप लक्ष्य तक पहुँच भी सकते हो। और अगर आप किसी भी ऐसे टॉपर के साथ जुड़े हुए हो तो मेक श्योर कि आप उनसे पूछें, आप आपके भैया, आपके भाभी है, कोई भी है, आप उनसे पूछे, आप उनसे जानने की कोशिश करें कि तुमने ऐसा क्या किया जिसके माध्यम से तुमको AIR 1 हासिल हो गया। और अगर आपके पास ऐसा कोई टॉपर है भी नहीं तो लेट मी अश्योर यू कि हम एट BYJU'S Exam Prep आपको वो, अ, जो है टेक्निक्स, वो ट्रिक्स पहुंचाएँगे, आपको बताएँगे। अगर आपको जानना है मेरे से, क्योंकि हमारे यहाँ पे भी काफी सारे AIR ones ने you know पढ़ाई की है, उन्होंने एग्जाम क्रैक किया है, तो अगर आपको मुझसे जानना है कि आपके you know क्लोज रिलेटिव्स में, क्लोज फैमिली में कोई ऐसा है नहीं, so I can also guide you with that, but आपको उसके लिए आना पड़ेगा मेरे मेगा वर्कशॉप में, ठीक है। You will have to register for the same, it's a free registration, there is no fees involve, but एक रजिस्ट्रेशन लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उस लिंक को आप क्लिक करें, रजिस्टर कर लीजिए। The road map to secure AIR 1 in CDS 1 2024, ठीक है, बहुत जरूरी चीज है। आप बोलोगे सर एग्जाम दूर है, बट मैं कहना चाहता हूँ कि इस जर्नी में जो भी इस पहले चींटी ने किया है, ठीक है, उस सबको रेप्लिकेट करने में भी इतना समय आपको लग जाएगा, ठीक है। कंपटीशन काफी मुश्किल है, I don't want you to be at a disadvantage. अभी आपके पास एडवांटेज है समय का, capitalize on this and join my mega workshop 1st of September at around 9 PM on our BYJU'S Exam Prep application, ठीक है। एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और इस रजिस्ट्रेशन लिंक में क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। Join me 1st of September 9 PM, for that register now.